हेलो डियर स्टूडेंट्स, आज का इस सेशन आप सबके लिए गेम चेंजिंग होने वाला है। जो भी स्टूडेंट NEET 2021 में बहुत अच्छा परफॉर्म करना चाहता है, अपने स्कोर को बूस्ट करना चाहता है, तो आज मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूं self study प्लान। तो इसको ध्यान से सुनिए। स्टार्ट करते हैं with the self study plan. देखिए, हम अज्यूम कर रहे हैं सबसे पहले कि आपको दिन में 16 घंटे पढ़ने के लिए निकालने हैं, जिसमें लेक्चर्स का टाइम भी इंक्लूडेड है। तो ओवरऑल 16 आवर्स आपको निकालने पड़ेंगे। यार देखो, अगर आपका सिलेबस अभी इनकम्प्लीट है या कंप्लीट भी है और अगर आप ड्रीम कर रहे हो कि आप सिक्सटी फिफ्टी प्लस स्कोर आपको करना है, एक बहुत अच्छा मेडिकल कॉलेज में आप जाना चाहते हो यार, तो इमेजिन करो उसके लिए ये जो एफर्ट्स आपको करने हैं, इट्स वर्थ इट. ठीक है, तो सभी को ये करके दिखाना है। Now the point is, 16 hours को किस तरीके से हमें डिवाइड करना चाहिए जिससे आप अपना ड्रीम अचीव करो। तो आपकी पढ़ाई पूरी बैलेंस होनी चाहिए, ठीक है। और NEET के लिए जो जो रिक्वायरमेंट है वो सारी चीजें इस प्लान में दी हुई हैं। सबसे पहली बात, आउट ऑफ 16 आवर्स 4 घंटे आप सभी को किस चीज पे देने चाहिए? सिलेबस कंप्लीशन पे देने चाहिए। अगर आपका सिलेबस ऑलरेडी बढ़िया से कंप्लीटेड है तो ये समय पूरा का पूरा किस पे जाएगा? एनसीईआरटी बेस्ड प्रैक्टिस पे जाएगा। यानी ये आपको सब्जेक्ट्स में लगा देना है, या आप मॉक टेस्ट भी दे सकते हो ऑलमोस्ट एवरी डे और every alternate day you can give a mock test, ठीक है ना। जब इतने सारे मॉक टेस्ट आप रेलेवेंट मॉक टेस्ट दोगे तो उससे भी आपका बहुत जबरदस्त तैयारी हो जाएगी। लेकिन जिनका सिलेबस कंप्लीट नहीं है, लगभग 4 आवर्स आप लेक्चर्स में, जो जहां से भी आप लेक्चर देखते हो, जहां से भी आप पढ़ रहे हो, ATP star से पढ़ रहे हो या कहीं से भी पढ़ रहे हो, आप लेक्चर्स में 4 से 5 घंटे दे सकते हो, ठीक है। उसके अलावा हमारे पास अब बाकी टाइम बच रहा है। अब इस टाइम में हमें क्या करना है, तो जानते हो जैसे कि आप कि यार NEET हाई स्कोरिंग होता है तो आपको प्रैक्टिस बहुत करनी होती है, लेकिन प्रैक्टिस करते रहते हैं और कई बार चीजें याद नहीं रहती। तो भाई सबसे पहले बात कर रहे हैं प्रैक्टिस की। ये जो सारा समय है, यानी लगभग 4 आवर्स बायोलॉजी में, याद रखिए सबको आपको रेगुलरली टाइम देना है। किसी दिन ऐसा नहीं होना चाहिए कि आज मैं सिर्फ बायो पढ़ूंगा या आज मैं सिर्फ फिजिक्स पढ़ने वाला हूं, नहीं, उससे प्रोडक्टिविटी आपकी खराब जाती है यार। हम ऐसे ही बैठे रहते हैं, किताबों को लेके बैठे रहते हैं। यानी आपको टाइम फिक्स करना है और उस टाइम में आपको बहुत क्वेश्चंस करने हैं। जैसे अगर हम बायो की बात करें, बायो के हमारे पास 4 आवर्स हैं। अगर हमारे पास 4 घंटे हैं तो मान लीजिए 1-2 घंटे हम पढ़ रहे हैं, ठीक है ना, सिलेबस कंप्लीशन है या कुछ ना कुछ हम चीज़ें देख रहे हैं कि भाई बायो में, तो उसके बाद 2 घंटे आपको बिल्कुल हार्डकोर प्रैक्टिस करनी है। यानी एवरी डे कमिट कीजिए खुद से, कमिट कीजिए खुद से कि भाई बायोलॉजी में आपको बॉटनी को भी समय देना है और जूलॉजी को भी देना है, ठीक है। तो एवरी डे कम से कम आपको 100 क्वेश्चंस करने हैं। 100 क्वेश्चन बायोलॉजी के एवरी डे आप सभी को करने हैं, खुद से कमिट कीजिए। अगर 100 क्वेश्चन आप प्रॉपरली करते हैं और 4 घंटे आपके पास है तो उसमें 100 क्वेश्चन तो आपके पास वैसे भी होने चाहिए, तो उसमें आप पढ़ भी सकते हो, यानी जो आपने लेक्चर्स अटेंड किए हैं उसमें आप स्टडी भी कर सकते हो। उसके अलावा सिमिलरली 2.5 आवर केमिस्ट्री है, 2.5 आवर फिजिक्स है। अप्रॉक्सीमेटली अगर ऐसा रखते हो तो मान लीजिए केमिस्ट्री के आपके पास 2.5 घंटे हैं, तो इसमें 1 घंटे के आसपास या 1.5 घंटे आप स्टडी कर सकते हो, 1.5 आवर आप स्टडी कर सकते हो। उसके अलावा 1 घंटे की प्रैक्टिस आपको जरूर करनी है एवरी डे।
एक घंटे में आप कोशिश कीजिए 45 क्वेश्चंस की, कोशिश कीजिए 45 क्वेश्चंस की, और यहाँ पे आपको 100 क्वेश्चन क्या 200 हो जाए तो और भी बहुत बढ़िया है, ठीक है ना। तो यहाँ पे केमिस्ट्री में प्रैक्टिस करोगे और साथ में स्टडी भी करोगे। सिमिलरली फिजिक्स में भी आपको एक घंटे में again 45-50 questions every day solve करने, तो 50 क्वेश्चन यहाँ, 50 क्वेश्चन यहाँ, यहाँ 100 की बजाय इनफैक्ट आप 200 करते हो तो और भी बेटर रहेगा आपके लिए एवरी डे, ठीक है। अब हमारे पास जितने महीने बचे हैं, सोचो एवरी डे अगर आप इतने क्वेश्चन करते हो, अगर आप एवरी डे इतने क्वेश्चन करते हो तो मजे आ जाएंगे भाई, मजे आ जाएंगे। और आप सब जो मार्क्स सिक्योर करना चाहते हो आप जरूर कर सकते हो। अब उसके अलावा बीच बीच में आपको देना होगा मॉक टेस्ट, बीच बीच में आपको देना होगा मॉक टेस्ट, जिसमें आप एनटीए अभ्यास ऐप का भी ओकेजनल यूज कर सकते हैं। उसके अलावा अगर आप मतलब कोई भी आपको रेलेवेंट टेस्ट मिलता है, यानी प्रीवियस ईयर पेपर भी देख सकते हो, लेकिन टेस्ट जो होते हैं वो रेलेवेंट होने बहुत जरूरी है, यानी बिल्कुल NEET लेवल के पेपर होंगे तभी आप अंदाजा लग पा, लगा पाओगे कि आप कहाँ पे स्टैंड करते हो। अगर पेपर का लेवल बहुत टफ है तो फिर आप पता नहीं कर पाओगे कि आप कहाँ पे स्टैंड करते हो। ओके गाइज, उसके अलावा तीन घंटे रिवाइज करना, शॉर्ट नोट्स बनाना बहुत ज़रूरी है। एवरी डे एक एक घंटा हर सब्जेक्ट को दो, और अगर आप तीन घंटे रिवीजन में देते हो जिसमें आप शॉर्ट नोट्स बनाते हो, समराइज करते हो, मेंटल रिवीजन करते हो, तो भाई साहब मज़ा आ जाएगा। आपकी प्रिपरेशन का लेवल कितना इंक्रीज हो जाएगा आप सोच भी नहीं सकते। सात दिन में ये जो आपको मेथडोलॉजी बताई है, सेवन डेज में आपका गेम चेंज हो सकता है, ठीक है। और याद रखिए ये तभी फॉलो हो सकता है जैसे कि हमारे पास मान लीजिए फोर्टीन टू सिक्सटीन आवर्स हैं, फोर्टीन टू सिक्सटीन आवर्स मान सकते हैं, तो हमारे पास eight to ten hours, eight to ten hours हैं जिसमें हम सो सकते हैं, और उसके अलावा जो डेली एक्टिविटीज़ होती हैं उनमें हम टाइम लगा सकते हैं। लेकिन याद रखिए कि हमको पूरा बैलेंस्ड वे में जब ये लगातार हम एवरीडे हम अप्लाई करेंगे तो हमारा जो ड्रीम है वो इसी बार अचीव हो जाएगा। इसी बार हमें करके दिखाना है, हमें फोड़ना है। We will do it and we will be a very good doctor from a renowned government medical college. Okay guys, so इस self study प्लान को जरूर फॉलो करें। I wish you all the best on the behalf of team ATP Star. Love you all.